हे फूरीज आज हम फास्टिंग रेसिपी देखने वाले हैं आप इसे बासुन दी या फिर खेर भी बोल सकते हो सबसे पहले बरतन में दूट डालेंगे इसमें उबाद आने के बाद काजू पेज डालनी है अब जाएगा थोड़ा सा केसर इसके बाद हाफ कप चीनी डालके दूट को थोड़ा सा गाड़ा होने तक पका लेना है एक चमच इलाइची पाउडर डालके मिक्स करेंगे अब फ्लेम बन कर लेते हैं और दूट को थंडा करने के लिए रख देते हैं यहाँ पे एक केले को चौप कर लेंगे और दूसरे केले को स्मेश कर लेंगे अब दोनों चीजों को दूद में डालके अच्छे से मिला लेते हैं इसके बाद पिस्ता और बदाम से गार्निशिंग कर लेंगे इस तरह से हमारी बनाना खिर तयार है अगर आपको आज की यह रेसिपी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए चलिए दोस्तों तुम मिलते हैं ऐसे ही एक और रेसिपी के साथ तिल दा टाम सी यू एन बबाई